इंटरनेट आधारित सूचना संवाद के प्लेटफॉर्म किस तरह सरकार की आँखों में धूल झोंकने की कोशिश कर रहे हैं, इसका प्रमाण है व्हाट्सएप की ओर से केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों के खिलाफ दिल्ली उच्च न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाना। फेसबुक के स्वामित्व वाले व्हाट्सएप ने यह दलील दी है कि केंद्र सरकार के दिशा निर्देश मानने से निजता का उल्लंघन होगा। पहली बात तो लोगों की निजी जानकारियाँ लीक करने और बेचने वालों के मुँह से निजता की बातें सुनना अच्छा नहीं लगता और दूसरे, यह शरारत के अलावा और कुछ नहीं कि व्हाट्सएप निजता की आड़ में यौन अपराधों के साथ अन्य गंभीर अपराधों में लिप्त लोगों के बारे में जानकारी देने से इनकार करे। क्या व्हाट्सएप अपराधी और आतंकी तत्वों की निजता की परवाह कर रहा है? यदि नहीं तो फिर वह सरकार के दिशा निर्देश मानने से क्यों इनकार कर रहा है? इससे भी बड़ा सवाल यह है कि जब वह और अन्य इंटरनेट मीडिया कंपनियाँ America, Britain, Canada, New Zealand, Australia आदि देशों में ऐसे ही दिशा निर्देशों का पालन करने को तैयार हैं तो फिर भारत में उन्हें क्या समस्या है? स्पष्ट है कि ये कंपनियाँ या तो भारत के प्रति दुराग्रह से ग्रस्त हैं या फिर यहाँ अपनी मनमानी चलाना चाहती हैं। यह मनमानी के अलावा और कुछ नहीं कि व्हाट्सएप निजता संबंधी अपनी नीति के तहत अपने सभी यूजर्स का डेटा फेसबुक के साथ तो साझा करना चाह रहा है, लेकिन फर्जी खबरों पर अंकुश लगाने से हाथ खड़े कर रहा है।
व्हाट्सएप की तरह ट्विटर भी मनमानी पर आमादा है। उसे यकायक भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता खतरे में दिखने लगी है। यह बहानेबाजी के अलावा और कुछ नहीं। ट्विटर ने तथ्यों को तोड़ने-मरोड़ने की जैसी मनमानी व्यवस्था पेश की, उसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। निस्संदेह इसकी भी मिसाल नहीं मिल सकती कि वह कम आपत्तिजनक ट्वीट करने वालों के खिलाफ तो कार्रवाई करे, लेकिन घोर आपत्तिजनक और घृणा भरे ट्वीट करने वालों को बख्श दे। क्या वह इसे भी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता समझता है? यदि नहीं तो लंपट और नफरती तत्वों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की परवाह क्यों कर रहा है? यह अच्छा हुआ कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की फर्जी आड़ ले रहे ट्विटर को दिल्ली पुलिस ने न केवल खरी-खरी सुनाई, बल्कि उसे बेनकाब भी किया। ट्विटर जैसी कंपनियों को यह समझना होगा कि आज का भारत उन्हें ईस्ट इंडिया जैसी कंपनी बनने की इजाज़त नहीं दे सकता। उन्हें भारत में यहाँ के नियमों के हिसाब से चलना होगा। इंटरनेट मीडिया कंपनियों को इस मुगालते में भी नहीं रहना चाहिए कि वे भारत के साथ दोयम दर्जे के देश की तरह व्यवहार कर सकते हैं। स्टॉप।